बिहार के सबसे बड़ी पार्टी कही जाने वाले आरजेडी का टाइटाइप फिस हो गिया नमस्कार मैं उरादन कुमार आप देख रहे हैं न्यूज पियार चार बिधायकों को तोर कर आरजेडी बिहार में सबसे बड़ी पार्टी बन गए लेकिन सदसिता अभ्यान में सबसे पीछे रह गए आरजेडी का दोहजार चोबिस का प्लान विधान सबाद चुनाओ लोग सबाद चुनाओ परनाजर टीकी हुई है सदसिता अभ्यान का दौर चर रहा था इस दर्मियान करीब सदसिता अभ्यान कम्पलीट हो चुकी है और RJD के सरवे के अनुसार मातर 45 लाखी सदसिता अभ्यान में जूर पाए है करोरों की थी बात कि करोरों से करोर लोग इस सदसिता अभ्यान में जूरेंगे और RJD मजबूत होगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ तेजसभी न जो प्लानिंग किया था सदसेता अभ्यान को लेकर वो प्लानिंग फेल हो गई यानि RJD को जटका लगा जमीनी अस्तर से ब्लॉक अस्तर से लेके सहरी छेतर में सदसेता अभ्यान को सुरू किया गया इसका सुल्ग था 5 उर्पया लेकिन बरहा कर 10 उर्पया कर दिया गया जिस सदसेता अभ्यान को ब्लॉक अस्तर से लेके सहरी छेतर तक किया जा रहा था उसमें RJD ने क्यास लगाया था कि सदसेता अभ्यान में भारी से भारी युबाओं को जुटाएंगे और RJD को एक मजबूत पाटी बना कर 2024 विधान सबा और लोग सबा चुनाव में उतरेंगे लेकिन 45 लाग पे ही RJD का सदसेता अभ्यान समाप्त हो गिया और 45,000 लोग ही RJD के दामन थाम पाया जो एक्टिव मेंबर है उनके लिए 1000 का सदसेता अभ्यान रखा गिया था कि वो पाटी के लिए एक्टिव मेंबर रहेंगे उसमें भी ऐसा नहीं हो पाया अब RJD के कोशा का अगर बात कर लिया जाए फंडिंग की बात कर लिया जाए तो फंडिंग में भी RJD सबसे पीछे नजर आई कई नेताओं मंत्रियों का काना है कि जल से जल फंडिंग को मजबूत कर लिया जाएगा लेकिन सदसेता अभ्यान ने RJD का पोल खोलकर रख दिया और 45 लाख युबाही RJD में सामिल हो पाया है इस अदसेता अभ्यान का हिस्सा बन है हमने आपको पहले भी बताया था कि तेजस्बी यादव परदेश अध्यक्स के लिए एक नया नाम यानि युबाहों के हाथ में देना चाहते हैं क्योंकि बिहार अब युबाहों के हाथ में जाने वला है तेजस्बी यादव यंग है तेजपरताप यादव यंग है लालू के कहने के अनुसार तेजस्बी यादव चलते हैं रननीती को तयार करते हैं वायम समिकरन बाली पार्टी अब A to Z की पार्टी बन गई है तेजस्वी यादव ने वो करके दिखाया लेकिन इस सदसिता अभ्यान को लेकर तेजस्वी यादव ये नहीं सोचे थें कि 45 लाग पे ही सिमट कर रहा जाएगा पार्टी फंडिंग भी ना के बराबर रहेगा कि सारे अकलाओं पे तेजस्वी यादव बैठा कर रहें और इसे देख रहें कि आखिर चूक कहा हुआ कि उसे जल से जल सुधार लिया जाए